नमस्कार दोस्तों अगर आपको मेरे चानल पे दी हुई जानकारी अच्छी लगे तो कृपिया मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन पर भी क्लिक कीजिए ताकि मेरे नए आने वाले वीडियोस के बारे में आप तक जानकारी पहुँचती रहे आज हम जानेंगे शेर मार्केट में हम ट्रेडिंग कैसे कर सकते है उसके लिए हमने डोमेंच चूज क्या है अप स्टॉक्स का उनका ये एप है ये एप आप डाउनलोड कर सकते है और इंस्टॉल करने के बाद आपका जो यूजर नेम और पासवर्ड है उससे आप इसे बॉग इन कर दिया है तो यहां पर आप बहुत सारे ओप्शन्स देख सकते है इसकी home screen पे favorites बोलके है यहाँ पे जितनी भी BSC, NSC की जितनी भी companies है आप यहाँ पे जो plus का sign है यहाँ पर click करके आप उन सब companies को search कर सकते हैं जैसे कि हम अभी search करेंगे infosys का तो मैंने infosys यह देखिए यहाँ पर आ गया है और हम यहाँ पर add बटन पर click करके हम वह एड़ कर सकते हैं तो आपकी जो favorite की लिस्ट है इसमें infosys add हुआ है अभी देखिए हम इस पर click करने के बाद हमें यहाँ पर पूरी detail में जानकारी मिल जाती है कि हमें यह sell कैसे buy करने का है कैसे sell करने का है यहाँ पर एक graph दिखाई दे रहा है आपको आप यहाँ पर click करके full screen भी कर सकते हैं अभी मुझे अगर infosys का यह share buy करने का है तो मैं यहाँ पर buy पर click करूंगा इसके बाद यह सारे options आपके screen पर आ जाएंगे यहाँ पर quantity है वन आपको जितने भी shares buy करने के है उसकी quantity आप यहाँ पर लिख सकते हैं उसके बाद है order complexity order complexity में options available है simple co का मतलब है cover order और amo का मतलब है after market ठीक है तो हम यहाँ पर simple order करते है order type आपको कैसी रखने की है market limit, sell limit और sell market यह options में आपको मेरे आने वाले वीडियो में बताऊंगा उसके बाद है product, product में दो options है पहला option है intraday और दूसरा option है delivery तो हम delivery select करेंगे delivery का मतलब है कि अगर आज आपने यह share को buy किया तो आप इसे कितने भी दिन आपके पास रख सकते हैं और उसके बाद validity, day मतलब दिनों की validity रहती है, IOC मतलब immediate action रहती है उसके बाद हमें review पर click करना है यहाँ पर पूरी information आजाएगी in fee, BSE का है, group A में शामिल है, हमने quantity कितनी ली है, position क्या है delivery की position है मतलब हम यह कितने भी दिनों तक हमारे पास रख सकते है, validity, day और order type है market और उस उस पर हमें क्या करना है अभी buy पर हमें click करने का है यहाँ पर एक message आएगा, your order has been, अभी देखो यह जो time हुआ है, यहाँ पर 4.30 PM है, तो market अभी close है, इसलिए मेरी यह जो order है, reject हुई वाली है इसी तरह से आप इसमें back जाके, आप stocks में, आपके favorite में हर एक company को add कर सकते हैं, यहाँ पर देखो, buy कर सकते हैं, धन्यवाद